दोस्तों GST पोर्टल पर एक नई एडवाइजरी इशू की गई है। आपके साथ एक पुरानी एडवाइजरी भी शेयर की गई थी, लेकिन अब उस एडवाइजरी के बाद ये नई एडवाइजरी आई है और ये नई एडवाइजरी हम डिस्कस करेंगे। तो पहले आपको बता दूं, जो पुरानी एडवाइजरी थी उसमें बताया गया था कि अगर आपने अपनी GST RETURNS फाइल नहीं करी है सिक्स मंथ्स तक या टू क्वार्टरली रिटर्न्स अगर आपने फाइल नहीं करी हैं तो ऐसी इस वजह से अगर आपका नंबर सस्पेंड कर दिया गया है तो आप उसे रिवोक करवा सकते हैं GST पोर्टल पर ही। ठीक है, उसके लिए आपको क्या करना था, अपनी पेंडिंग रिटर्न्स को फाइल करना था। जैसे ही आप पेंडिंग रिटर्न फाइल करेंगे उसके बाद आपको एक फंक्शनैलिटी मिलेगी पोर्टल पर ऑटोमेटेड ड्रॉप प्रोसीडिंग की, जिसे आप यूज़ करके अपना सस्पेंशन रिवोक करवा सकते हैं। अब ये नई एडवाइजरी क्या कहती है, इसमें क्या बताया गया है कि एक फंक्शनैलिटी आई है पोर्टल पर ऑटोमेटेड ड्रॉप प्रोसीडिंग करके due to non filing of return has been implemented on the GST। जिनका सस्पेंड कर दिया गया है GST नंबर नॉन फाइलिंग की वजह से, वो इसे यूज़ कर सकते हैं। If such tax payers have filed, यानी कि किस वजह से आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड हुआ होगा, उसी कार जो है वही टैक्स पेयर केवल इस फंक्शनैलिटी का यूज़ कर सकते हैं जिनका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड हुआ है नॉन फाइलिंग ऑफ रिटर्न की वजह से, यानी कि आपने सिक्स मंथ से रिटर्न फाइल नहीं करी या टू क्वार्टरली रिटर्न फाइल नहीं करी, अगर इस वजह से आपका नंबर सस्पेंड हुआ है तो केवल आप ही इस फंक्शनैलिटी को यूज़ कर पाएंगे। सेकेंड, यहाँ पे कब आपके लिए ये जो फंक्शनैलिटी है काम करेगी, अगर वो टैक्स पेयर अपनी सभी पेंडिंग रिटर्न फाइल कर देते हैं, system will automatically drop the proceeding and revoke suspension. System automatically जो है आपका सस्पेंशन रिवोक कर देगा जैसे ही आप अपनी पेंडिंग रिटर्न्स को फाइल करेंगे। सेकंड, if the status, अगर आपका स्टेटस ऑटोमेटिकली एक्टिव नहीं होता है तो आप क्या करेंगे, अपना स्टेटस एक्टिव कराने के लिए क्लिक करना होगा इनिशिएट ड्रॉप प्रोसीडिंग पर, for which navigation is as follows. कैसे आप इस फंक्शनैलिटी का यूज़ करने के लिए आप कौन सा स्टेप है जो फॉलो करेंगे, आपको लॉगिन करना है पोर्टल पर, सर्विसेज टैब में जाना है, ठीक है, सर्विसेज टैब में जाना है, उसके बाद यूज़र सर्विसेज में जाना है। सर्विसेज टैब पर क्लिक करने के बाद जाइएगा यूज़र सर्विसेज, यूज़र सर्विसेज में जा करके व्यू नोटिस एंड ऑर्डर का जो ऑप्शन होता है जिसमें आप अपने नोटिस को देखते हैं, आपके अगेंस्ट कोई ऑर्डर है आया है, उसको आप जहाँ पे चेक करते हैं वहाँ पे आपको ये फंक्शनैलिटी मिलेगी। अब आता है सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट कि ये जो फंक्शनैलिटी है ये केवल उन्हीं टैक्स पेयर के लिए है जिनका GST नंबर 1 दिसंबर 2022 के बाद सस्पेंड हुआ है। उससे पहले अगर सस्पेंड हुआ है तो ये फंक्शनैलिटी आपके काम नहीं आएगी या आपके पोर्टल पर नहीं होगी। ठीक है, तो ये जो पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, is applicable to tax payer whose GST number have been suspended after first December. एक दिसंबर के बाद सस्पेंड हुआ है तभी आप इस फंक्शनैलिटी को यूज़ कर पाएंगे।